Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा सेतिया। हमारा चैप्टर चल रहा है चैप्टर Journal, T.S. grewal की बुक से एग्जांपल्स कर रहे हैं। आज नेक्स्ट एग्जांपल अब करेंगे जिसमें टॉपिक आपका ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का टॉपिक है। मैं क्वेश्चन रीड कर रही हूँ, स्क्रीन पर देखिए। Record the following transactions in the journal. Sold goods to Manish at the list price 80,000, less 20% trade discount and 10% cash discount, received 20% by check. अब देखो हमारे इस क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन है, जब भी आपके जर्नल वाला क्वेश्चन है उसके अंदर आपका ट्रेड डिस्काउंट का टॉपिक हो और आपका कैश डिस्काउंट का टॉपिक हो, जब भी हमारा ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट होता है हमेशा ध्यान रखना या तो आपकी वो होती है परचेज के ऊपर और या फिर आपकी होती है वो सेल के ऊपर। अब हमारा according to this question sold goods है, जहां पर भी आपका सोल्ड गुड्स होता है, मैंने हमेशा हर जर्नल की एंट्रीज कराते टाइम आपको समझाया है, बताया है कि जहां पर भी सोल्ड गुड्स हो, सोल्ड गुड्स हो तो आप क्या वर्ड यूज करते हो, सेल। क्या यूज करते हो, सेल। और सेल हमेशा जर्नल एंट्री में क्या होती है, क्रेडिट होती है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, डेबिट, और डेबिट का स्पेस छोड़ के क्रेडिट के लिए आप क्या वर्ड यूज कर दोगे, टू। तो जिस चीज का आपको कंफर्म है कि आपका वो डेबिट या क्रेडिट में से चीज आएगी तो पहले हम उसको लिख लेते हैं, फिर हम अमाउंट की फिलिंग करेंगे। सोल्ड गुड्स पहले पढ़ते हैं, सोल्ड गुड्स। सोल्ड गुड्स के लिए क्या वर्ड यूज होगा, सेल। और सेल जर्नल एंट्री में क्या होगी, क्रेडिट होगी। तो क्रेडिट के लिए टू, तो आप पहले एंट्री कर देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू सेल अकाउंट। ये तो हो गया। अब आता है डेबिट की बात। इन्होंने बोला है कि किसको सेल करा है आपने, मनीष को। लिस्ट प्राइस है, 20% ट्रेड डिस्काउंट है और 10% कैश डिस्काउंट है और 20% आपको चेक से मिल गया। तो मतलब जितना आपने उसको सेल किया है उसमें से आपको 20% आपको चेक से मिल गया। तो this means बाकी का 80% आपको अभी नहीं मिला है। अब सबसे पहला पॉइंट नोट करना है आपको, जब भी आपका ट्रेड डिस्काउंट आएगा, जब भी आपका ट्रेड डिस्काउंट हो, चाहे वो परचेज के टाइम हो या फिर सेल के टाइम हो, तो सबसे पहले आप सेल या परचेज, इसमें आप क्या करोगे, अमाउंट डालोगे। कैसे, एलपी लिस्ट प्राइस में से ट्रेड डिस्काउंट को माइनस करके, परचेज हो या फिर सेल हो, दोनों का अमाउंट पहले आपको कैलकुलेट करना होता है। जितना भी आपका लिस्ट प्राइस होता है उसमें से ट्रेड डिस्काउंट का जितना अमाउंट होता है उसको माइनस कर देते हैं, वो अमाउंट आपका परचेज या सेल के कॉलम में आ जाता है। ठीक है, तो अब क्या होता है, ट्रेड डिस्काउंट को आप शो नहीं करते हो, तो पहले हम वन बाय वन करेंगे। सेल आपने क्रेडिट कर दिया, ठीक है, तो सेल में पैसे, उसके बाद आपने क्या कहा, उसने बोला कि 20% चेक से मिल गया, तो जो आपका पैसा चेक से आ गया, मतलब कैश की बात हो रही है या फिर बैंक की, कैश हो या फिर बैंक हो, उसमें आपको चेक करना पड़ता है कमिंग या फिर गोइंग। अगर कैश या फिर चेक रिसीव कर रहे हो तो वो क्या हो जाता है, डेबिट, और अगर जा रहा है तो क्रेडिट। अब आप सेल कर रहे हो, सेल में पैसा आएगा, कैश विल कम आएगा, तो क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। बट डेबिट में क्या आएगा, बैंक आएगा, तो क्या डालोगे हम, बैंक अकाउंट डेबिट। अब एक दूसरी चीज कि जहां पर भी बैंक या कैश वर्ड आएगा उसी के साथ ही इक्वल में आपका क्या आएगा, डिस्काउंट आएगा। ये कौन सी डिस्काउंट होगी, कैश डिस्काउंट, क्योंकि जो कैश डिस्काउंट होती है वो हमेशा कैश और बैंक के साथ रहती है। अगर कैश या बैंक डेबिट है तो डिस्काउंट भी क्या होगी, डेबिट होगी। डिस्काउंट भी क्या होगी, डेबिट होगी। अगर कैश या बैंक क्रेडिट है तो डिस्काउंट भी क्रेडिट होगी। तो बैंक का अकाउंट क्या है, डेबिट है, तो नेचुरली है डिस्काउंट भी क्या हो जाएगा, डिस्काउंट भी डेबिट हो जाएगा। अब बचा मनीष की बात, क्योंकि सारा पैसा नहीं आया था तो डेबिट में एक चीज और क्या आ जाएगा, एक वर्ड और थोड़ा सा हम इसको इरेज करके थोड़ा सा नीचे कर देते हैं, स्पेस कम है थोड़ा सा, और डेबिट में क्या आ जाएगा, मनीष भी, मनीष भी क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, मनीष डेबिट। मनीष के साथ अगर अकाउंट लगाना है तो ऑब्लिक करके एस लगाना होता है, और टू सेल अकाउंट। अब हम, हम डालेंगे अमाउंट डालेंगे। कैसे डालेंगे, सबसे पहले आपने एंट्री करनी है। आपने सोल्ड गुड्स था तो सेल को क्रेडिट कर दिया, जितना पैसा आ गया उसको आपने डेबिट कर दिया, क्योंकि डिस्काउंट भी थी, कैश डिस्काउंट, बैंक डेबिट है तो डिस्काउंट भी डेबिट हो, जो पैसा नहीं आएगा वो आपका उसके नाम में आ जाएगा। अब क्या करोगे, सेल में क्या होगा, जो लिस्ट प्राइस है उसमें से ट्रेड डिस्काउंट माइनस करके जो अमाउंट आएगा वो आपका सेल में सबसे पहले हम डाल देंगे। कैसे आएगा, यहाँ पर हम कैलकुलेशन करते हैं। लिस्ट प्राइस कितना है, लिस्ट प्राइस कितना है, 80,000, इसमें से लेस कर देंगे ट्रेड डिस्काउंट कितनी है, 20%, तो 20% कितना हो जाएगा, 16,000। इसको आप माइनस कर दो, 80,000 का ऐसे निकालेंगे, 80,000 का 20% ऐसे निकालो, 16,000 आएगा, इसमें से माइनस कर दो तो कितनी आपकी सेल हो जाएगी, 64,000 की। अब इन्होंने बोला है कि 64,000 का 20% रिसीव कितना हुआ, 20%। तो कैश डिस्काउंट जो होती है जितना आपको रिसीव होता है, देखो अब 80,000, ये 64 हो गया, 64 का आप ऐसे चार्ट बना लो, 20% और 80%, क्योंकि टोटल 100% होता है। तो 20% को अलग कर दो, इसका 20% अलग कर दो और 80 अलग कर दो। 64 का 20% कितना होगा, 12,800 और 80% कितना होगा, 51,200। ये वाला जो है आपको नहीं मिला, तो जो अमाउंट नहीं मिला है, देखो जितना आपको रिसीव हो गया है ना, जितना आपको रिसीव हो जाएगा वो बैंक और डिस्काउंट में टोटल करके आएगा। जो नहीं मिला है 80%, कितना 80%, तो यहाँ पर 64,000 का 80% ये आपको नहीं मिला, तो ये इसके नाम में आ जाएगा। ये क्लियर हो गया। अब ये जो 20% है इसके ऊपर आपको कितने परसेंट डिस्काउंट मिलेगी, 10%। तो मतलब जितने परसेंट आपको रिसीव हुआ है वो बैंक और डिस्काउंट में टोटल होके आएगा। तो आप इसके ऊपर 12,800 के ऊपर 10% यहाँ पर क्या कर देंगे, डिस्काउंट दे देंगे। 1280, 12,800 में से 1280 की आप क्या कर दो, कम पेमेंट कर दो, तो 11,520, 11,520। अगर आप इन दोनों का टोटल करोगे ना तो वो आपका पूरा 12,800 बनेगा। तो बैंक में कैसे डाला हमने, जितना भी था 12,800 में से 1280 माइनस किया और डिस्काउंट में आपने 10% आपने क्या दे दी, डिस्काउंट दे दी। तो बस सिंपल सी बात है, पहले सेल वाले में कॉलम में आपको अमाउंट डालना है, लिस्ट प्राइस में से ट्रेड डिस्काउंट माइनस करनी है, तो आपने ये डाल दिया टोटल, ये किसका आ गया, सेल का। अब जितना आपको मिल गया उसको अलग कर दो और जितना नहीं मिला वो उसके नाम में डाल दिया, ये नाम में डाल दिया और जो नहीं मिला उसके ऊपर डिस्काउंट माइनस करके उतना अमाउंट डिस्काउंट में और बाकी माइनस करके बैंक वाले कॉलम में आ जाएगा। स्टिल अगर आपको कोई भी पॉइंट इस क्वेश्चन में नहीं क्लियर हुआ है तो आप कमेंट सेक्शन में छोड़ देना, फिर से हम आपको रिप्लाई करके समझा देंगे।